अस्सलामुअलैकुम। आज हम जिस नावल की समरी को डिस्कस करेंगे वो नावल है वाइट Sargasso Sea, जो कि लिखा है जीन रेज ने। जीन रेज एक डोमिनिका बोर्न ब्रिटिश ऑथर हैं। नावल का बैकग्राउंड ये है कि ये नावल जो है ना, ये एक फेमिनिस्ट एंटी कॉलोनियल रिस्पॉन्स था शार्लोटे ब्रोंटे के एक नावल जेन एयर का। मीन्स जेन एयर से इंस्पायर हो जाने के बाद जीन रेज ने नावल लिखा वाइट Sargasso Sea. ये नावल लिखा गया था 1950 और 1966 के ड्यूरेशन में और इस नावल को पब्लिश करवाया गया 1966 में। इसका पॉइंट ऑफ व्यू है first person and multiple. Novel की सेटिंग में जो प्लेस है वो है जमाइका, मीन्स जमाइका से स्टोरी स्टार्ट होती है, then Spanish town और एंडिंग होती है इसकी इंग्लैंड में। टाइम होता है 1830 से 1840s तक का। जो नॉवल की स्टोरी है, इस स्टोरी का एक बैकग्राउंड है कि उस वक्त एक इमांसिपेशन एक्ट आया था 1833 में। इस एक्ट के मुताबिक जो ब्लैक पीपल हैं वो अब आज़ाद हैं ब्रिटिश कॉलोनीज़ की स्लेवरी से, मतलब अब वो ब्रिटिशर के ग़ुलाम नहीं रहे। इसका असर क्या हुआ कि this led to the downfall of white slave owners. इस नॉवल की जो मेन फैमिली है उसका ताल्लुक भी इसी वाइट स्लेव ओनर फैमिली से था, ठीक है। नॉवल की जो प्रोटैगनिस्ट हैं वो हैं एंटोइनेट कोसवे। ये एक लोनली यंग चाइल्ड थी, इसको अपनी माँ की तवज्जो की ज़रूरत थी, माँ की मोहब्बत चाहती थी ये, लेकिन इसको ये नहीं मिलती थी। ये एक सेंसिटिव और ब्यूटीफुल लड़की थी। इस नॉवल में इसके चाइल्डहुड को बयान किया गया है, मैट्रिमोनियल लाइफ को और डेथ को। स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। जमाइका में एक जगह होती है कोलिबरी, वहाँ पर कोसवे फैमिली रहती है। ये एक एक्स स्लेव ओनर की फैमिली है, मीन्स ये भी वाइट पीपल थे और इनके पास भी स्लेव थे, लेकिन एक्ट आ जाने के बाद अब इनके पास स्लेव नहीं रहे, तो अब इनको जो ब्लैक पीपल हैं उनकी नफ़रत का सामना करना पड़ता है, ठीक है। कोसवे फैमिली में अलेक्जेंडर कोसवे और एनिट हैं। ये इसका हस्बैंड है और ये इसकी वाइफ है। इसकी डेथ हो चुकी है। अब इस घर में एनिट रहती है अपने दोनों बच्चों के साथ। इन दोनों बच्चों के साथ एक इसकी मेड है क्रिस्टोफाइन। ये एक वाइज और लॉयल लेडी है, मीन्स ये एनिट और इसके बच्चों के साथ बहुत ही लॉयल रहती है स्टोरी के एंड तक। पायर इसका बेटा है एनिट का। ये एक हैंडीकैप चाइल्ड है, ये मेंटली एबनॉर्मल होता है, जिसकी वजह से एनिट इस पर ज़्यादा तवज्जो देती है, इसको ज़्यादा प्यार देती है, इसको ज़्यादा टाइम देती है। और वो इस चीज़ में क्या करती है कि एंटोइनेट को मुसलसल जो है इग्नोर करती है, जिसकी वजह से एंटोइनेट को जो है रिजेक्शन फील होती है और ये आइसोलेशन को फील करती है। अब हालात क्या हैं, इन फैमिली के हालात बहुत बुरे हैं, इनको पॉवर्टी का सामना करना पड़ रहा है और इन मतलब कि बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं ये लोग। तो एनिट फ़ैसला करती है कि अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए मुझे कुछ करना चाहिए। इसलिए जो एनिट है ये क्या करती है, मिस्टर मैसन से शादी कर लेती है, जो कि एक अमीर शख्स होता है।
शादी कर लेने के बाद इनके घर में जो है खुशहाली आ जाती है, हैप्पीनेस होती है, कंफर्ट होता है और फिर ये लोग हनीमून पर जाते हैं और अपने दोनों बच्चों को आंट कोरा के पास छोड़ देते हैं। आंट कोरा कौन है? इनकी एक रिलेटिव होती है और ये स्पेनिश टाउन में रहती है। जब ये दोनों हनीमून से वापस आते हैं तो इनके बच्चे भी वापस कोलिबरी में आ जाते हैं। कोलिबरी में जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, इसको अब डिस्कस कर लेते हैं। कोलिबरी में क्या है कि जो ब्लैक पीपल थे वो अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगेंस्ट एक्स स्लेव ओनर के, और इन जो एक्स स्लेव ओनर्स हैं, जो वाइट पीपल हैं, इनमें कोसवे फैमिली भी शामिल है। मैंने पहले ही डिस्कस किया था कि इनको भी ब्लैक जो पीपल हैं, जो काले लोग हैं, उनकी नफ़रत का सामना करना पड़ रहा है। तो जब एनिट ये हालात देखती है तो एनिट कहती है कि हमें यहाँ से चले जाना चाहिए, लेकिन मिस्टर मैसन कहता है कि नहीं, क्योंकि जो काले लोग हैं ये बहुत ज़्यादा लेज़ी हैं और ये हमारे लिए डेंजरस नहीं हो सकते। लेकिन मिस्टर मैसन यहाँ पर गलत होता है। जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं ब्लैक पीपल, वो क्या करते हैं कि इनके घर को आग लगा देते हैं। इस आग का नतीजा ये होता है कि पायर जो है, जो बेटा होता है इसका, हैंडीकैप चाइल्ड होता है, वो मर जाता है। इसके मर जाने के बाद आंट कोरा इसकी बहन एंटोइनेट को अपने साथ ले जाती है स्पेनिश टाउन। अब जो हालात हैं कोसवे फैमिली के वो बहुत ख़राब हो चुके हैं, क्योंकि पायर मर चुका है और एंटोइनेट आंट कोरा के पास रह रही है और जो मिस्टर मैसन है इसने अबंडन कर दिया है, छोड़ दिया एनेट को, और छोड़ने के बाद इसको एक ब्लैक कपल के पास दे दिया है। ब्लैक कपल तो मतलब जो ब्लैक पीपल थे वो तो वैसे इनके ख़िलाफ़ थे ना, तो वो इसको इसको एनेट को वहाँ जाके सेक्सुअल अब्यूज़ का सामना करना पड़ता है और ये लोग इसको फिज़िकली और मेंटली टॉर्चर करते हैं, जिसकी वजह से ये मर जाती है। अब क्या है कि एंटोइनेट अकेली बच चुकी है कोसवे फैमिली में से। आंट कोरा एंटोइनेट को कॉन्वेंट स्कूल में एडमिशन करवा देती है। एंटोइनेट का जो स्टेप फादर था मिस्टर मैसन, वो इसको मिलने आता रहता है, इसके लिए गिफ्ट्स लाता है, इसका ख्याल रखता है। और जब ये बड़ी हो जाती है तो मिस्टर मैसन अपने बेटे रिचर्ड के साथ मिलकर एंटोइनेट की शादी करवा देता है रोचेस्टर से। इन दोनों की शादी हो जाती है तो हालात फिर से अच्छे हो जाते हैं, ये खुश होते हैं, ये हनीमून पर जाते हैं, ग्रैंड बायो से जगह का नाम होता है वहाँ पर, और ये हैप्पीली रह रहे होते हैं। फिर क्या होता है, फिर मिस फॉर्चून आती है और जो डैनियल कोसवे एक शख्स होता है वो होता है एंटोइनेट का स्टेप ब्रदर, ठीक है, हाफ ब्रदर होता है इसका। ये इलेजिटिमेट सन ऑफ होता है कोसवे का, अलेक्जेंडर कोसवे का। ये एक ख़त लिखता है रोचेस्टर को, मीन्स एंटोइनेट के हस्बैंड को, और कहता है कि इनका जो फैमिली बैकग्राउंड है एंटोइनेट का वो अच्छा नहीं है, ये लोग ज़हनी मरीज़ थे, इसकी माँ को भी इस तरह के हालात का सामना करना पड़ा था और अनकरीब एंटोइनेट भी किसी न किसी ज़हनी अमराज का सामना करेगी।
इसके बाद रोचेस्टर बिल्कुल बदल जाता है। वो एंटोइनेट से इसके माजी के बारे में पूछता है, इसकी माँ के बारे में पूछता है। असल में रोचेस्टर ने एंटोइनेट से उसकी दौलत के लिए शादी की थी, क्योंकि उस वक्त के कानून के मुताबिक एंटोइनेट की जो सारी जायदाद थी वो इसके हस्बैंड को मिलनी थी। तो एंटोइनेट को तंग करने के लिए रोचेस्टर इसको बर्था कहता है। बर्था कौन थी? मैंने शुरू में बताया था कि जो ये नावल है वाइट Sargasso Sea, ये शार्लोटे ब्रोंटे के नावल जेन एयर से इंस्पायर हो जाने के बाद लिखा गया था, है ना। तो उसमें एक मैड वुमेन थी जिसका नाम था बर्था। तो उस रिस्पॉन्स से, मतलब उससे रिलेटेड करके इसको एंटोइनेट को रोचेस्टर क्या कहता है, बर्था कहता है, इसको तंग करता है। एंटोइनेट कोशिश करती है कि हालात ठीक हो जाएं और एंटोइनेट क्रिस्टोफाइन से हेल्प भी लेती है। क्रिस्टोफाइन कौन थी? इनकी मुलाजमा थी और ये एंटोइनेट और इसकी माँ से लॉयल थी। एंटोइनेट क्या करती है, क्रिस्टोफाइन के पास जाती है। क्रिस्टोफाइन को ब्लैक मैजिक आता है, ये इसमें मतलब इसको महारत होती है। तो क्रिस्टोफाइन ब्लैक मैजिक करती है ताकि एंटोइनेट और रोचेस्टर दोबारा से एक हो जाएं। लेकिन इसका उल्टा असर होता है। रोचेस्टर बजाय इसके कि वो एंटोइनेट में इंटरेस्ट ले, वो एक मेड में इंटरेस्ट लेना शुरू कर देता है, एमली में। वो उसके साथ वक्त गुजारता है और एंटोइनेट को मुकम्मल नज़रअंदाज करता है। रोचेस्टर क्या करता है कि वो एंटोइनेट को लेकर इंग्लैंड आ जाता है और उसको एक एटिक में बंद कर देता है। अब एंटोइनेट की जो ज़हनी हालत है वो भी ठीक नहीं रही, इसको मेंटल ब्रेकडाउन का सामना करना पड़ता है। और इसी हालत में ये ख्वाब देखती है कि इसने ख्वाब में आग लगा दी है। तो जब ये उठती है तो इस ख्वाब को वो सच कर देती है और वो वाकई ही जहाँ पर वो कैद होती है, जहाँ पर रोचेस्टर ने एंटोनेट को रखा होता है, वहाँ पर वो उसको आग लगा देती है और ये मर जाती है। इसी के साथ ही स्टोरी एंड हो जाती है नॉवल की। अब इसके मेन थीम्स को डिस्कस कर लेते हैं। Isolation, hunger, hunger for food, hunger for love, hunger for freedom, hunger to be understood, madness, British imperialism decline. मतलब ये ख़त्म हो रहा था, जो ब्रिटिशर्स थे उनका जो इम्पीरियलिज्म थी उसका ज़वाल शुरू हो चुका था। Patriarchal tyranny, nostalgia for the past, power of money. ये पावर ऑफ मनी थी ना जिसने रोचेस्टर को मजबूर कर दिया एंटोइनेट से शादी करने के लिए, जिसको वो जानता ही नहीं था, कोई अंडरस्टैंडिंग ही नहीं थी, लेकिन वो सिर्फ उसकी दौलत के लिए उससे शादी कर लेता है। होपलेसनेस थी, एंटोइनेट बिल्कुल नाउमीद हो चुकी हो चुकी थी और वो रोचेस्टर को अपने बारे में कुछ भी क्लियर नहीं कर पाई। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।